सो अभी रिसेंट में Deadpool और wolverine का ट्रेलर रिलीज़ हो चुका है, जो कि एक लाइफ सेवर साबित हो सकती है पूरी मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के लिए, और मुझे लगता है होगी। और तो अगर तुम्हें इसे देख लिया है तो तुम्हें पता होगा कि पिछले जो टीजर आया था उसकी तरह नहीं है कि Deadpool पे फोकस करे, बजाय कि इसमें वो फोकस करती है Wolverine की बैक स्टोरी पे। हालाँकि उसके बारे में कुछ ज़्यादा बताया नहीं गया है, लेकिन वो पूरा ट्रेलर जो है उसके मतलब जो ट्रॉमा है, जो उसको दर्शाने की थोड़ी थोड़ी कोशिश करती है, टीज करने की कोशिश करती है, जो कि एक ट्रेलर का काम होता है, पूरी तरह बताती नहीं है, जो कि अच्छी बात है। और साथ ही में कैसेंड्रा नोवा का जो कैरेक्टर है उसका रिवील भी हो चुका है इस ट्रेलर में, जो कि प्रोबेबली इस पूरी मूवी की मेन विलन हो सकती है। प्रोबेबली क्यों बोला? क्योंकि आपको पता है कि मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स में ये हमारा काटने में एक्सपर्ट है, और जो चीज़ें पता नहीं ट्रेलर में दिखाई जाती है वो सही है कि नहीं पूरी तरीके से, हो सकता है कि बाद में एडिट करके लगाया गया हो और मूवी में हमें कुछ और ही देखने को मिले, तो प्रोबेबली ये है। और दूसरा पॉइंट जो कैसेंड्रा नोवा से रिलेटेड है कि वो रह रही है एक जाइंट एंट मैन के सर के अंदर, और वो सही में एक एंट मैन ही है, क्योंकि वो जब खुलता है उसका सर हेलमेट, तो उसमें आप देख सकते हो कि उसका स्कल है और वो पूरी पूरी स्ट्रक्चर है, सिर्फ वो हेलमेट या मतलब दिखाने के लिए नहीं है, वो सच में किसी समय पे एक जाइंट मैन था या जाइंट एंट मैन था, कुछ भी कह लो, तो उसके अंदर वो रह रही है। अब कौन सी यूनिवर्स का है हम नहीं जानते। और साथ ही में हमें पुरानी जो एक्समैन मूवीज है उनके जो विलन कैरेक्टर्स है वो देखने को मिलते हैं। हमें एक नया कैरेक्टर है जो कि डॉग पूल या Deadpool कुछ भी कह लो, वो भी हमें देखने को मिलता है, जिसे Deadpool ने यहाँ पकड़ रखा है। और, और ये ऐसा हूँ Wolverine ने क्यों बना रखा है पता नहीं, लेकिन देखने में मज़ा आएगा। तो तुम्हें कैसा फील लग रहा है कि कैसी जाएगी ये मूवी? मुझे तो लग रहा है बहुत धांसू जाएगी। और जो भी रिसेंट रिपोर्ट्स आई थी उसके अनुसार ये बोला भी गया था कि ये Deadpool 3 मूवी नहीं होने वाली है, बल्कि Deadpool and Wolverine की मूवी होने वाली है। सो इसमें दोनों पे फोकस किया जाएगा बराबरी में, और दोनों ही फेवरेट कैरेक्टर्स है, तो you know मज़ा तो आना ही है। So let me know in the comment section तुम्हें कैसा लगा ट्रेलर एंड मूवी के लिए एक्साइटेड हो कि नहीं। And if you like the video subscribe my channel for more.